हाई गाईज कैसे हो आज हम बनाएंगे वाइट छोले तो हमने वाइट छोले ले लिए क्योंकि ये पांच गहंटे के लिए भीगोने के लिए छोड़ दिये थे अब लेंगे हमें तेज पर्ता मोटी लाइची तीन कप पानी एक चमच नमक और इसकी चार से पांच सिटे पेस्ट, प्याज का पेस्ट, दो टमाटर का पेस्ट रखते हैं कड़ाई इसमें डालेंगे तीन चमच ओल इसको हलका सा गरम होने देते हैं अब डालेंगे इसके अंदर जीरा जीरे को भी रेड होने तक पकने देते हैं अब डालेंगे इसके अंदर रहसुन और द्रख का पेस्ट उसको भी हलका से रैड कर लेते हैं ये भी हलका रैड हो गया अब डालेंगे इसमें प्याज का पेस्ट इसको भी पका लेते हैं हम ये भी पक चुका इसके अंदर डालेंगे हम हरी मिर्च दो कटी वी इसको भी पक अब डालेंगे हम इसके अंदर पेश्ट जो तो टमाटर का पेश्ट था वह इसको तब तक पका देल न को पक चुछा अब डालेंगे इसके अंदर हम मसाले धनिया पाउडर हल्दी पाउडर, मिर्च पाउडर, गरम मसाला, चना मसाला इसको हमने पका लिया है अब डालेंगे इसके अंदर छोड़ ले छोड़ ले हमारे देखो पक चुके मैं चार से पांच सीटी लगवा ले थी अब इसके अंदर हम डाल देंगे और इसको हम पकाएंगे पांच या छे मिन्ट के लिए ढखके हम इसको छोड़ देते हैं पांच मिन्ट के लिए हमारे छोड़े पक चुके हैं हम इसको निकाल लेते हैं किसी बरतन में और फ्रेंड रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करना शेर करना चैनल को सब्सक्राइब करना